हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं current affair 13 August 2022। आपको एवरी डे current affairs मिलेंगे, टॉप 10 current affairs इस चैनल पे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, International Youth Day is observed every year on. International Youth Day कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 ऑफ अगस्त को। ठीक है, 12 अगस्त को इंटरनेशनल यूथ डे मनाया जाता है। इसकी इस बार थीम थी इंटी inter gen inter generation solidarity creating a world for all ages. Intergenerational solidarity creating a world for all ages. ठीक है, ये पहली बार मनाया गया था 12 अगस्त 2000 को। ठीक है, next question, the fourth edition of Tata Steel Chess India tournament will be held in. Chess का फोर्थ एडिशन कहाँ होने जा रहा है टाटा स्टील चेस का? तो ये होने जा रहा है हमारे कोलकाता में। कोलकाता कहाँ है? कोलकाता वेस्ट बंगाल की कैपिटल है। और ये जो वेस्ट बंगाल है, ठीक है, यहाँ सीएम है ममता बनर्जी और कैपिटल है कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये जो टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट है ये 29 नवंबर टू 4 दिसंबर 2020 तक चलेगा। Next question, which organisation has published a book title Field Guides Bird of India? Field Guide Birds of India, ये बुक किस ऑर्गेनाइजेशन ने पब्लिश की है? तो ये की है जियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ये जो survey geology survey of India ये फाउंडेड हुआ था फर्स्ट जुलाई 1916 को। इसका हेडक्वार्टर भी है कोलकाता वेस्ट बंगाल। ठीक है, और next question, Guga Medi Guga Medi fair was organised in Hanumangarh district, it is in which state? ये जो गुग्गा मेडी फेस्टिवल है, फेयर है, ये हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ये जो हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट है ये किस स्टेट में? ये है डिस्ट्रिक्ट, ये है स्टेट राजस्थान में है। ये राजस्थान में गुग्गा मेडी फेस्टिव फेयर मनाया जाता है। तो राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्रा और कैपिटल है जयपुर। और आपको नेशनल पार्क पता होना चाहिए, ए, Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, desert national park, Keoladeo national park.
Thar national park, D A double R H, Thar. Name the new virus recently found in China. China तो वायरस की जन्मभूमि बन गई है। अब एक और नया वायरस चाइना में फाउंड हुआ है लेटेस्ट, तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है लैंगुआ हेनिपा वायरस। ये भी एक जोनेटिक वायरस है। जोनेटिक वायरस कौन से होते हैं? जो पशु पक्षियों या जानवरों से ह्यूमन में फैलते हैं, इसे जोनोटिक वायरस बोलते हैं। Which Indian state launch Nethanna Bima scheme to benefit weavers? Weavers को बेनिफिट करने के, बेनिफिट देने के लिए नेथन्ना बीमा स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है तेलंगाना। तेलंगाना में गवर्नमेंट है चंद्रशेखर राव की, इन्होंने ये स्कीम लॉन्च की है। ठीक है, इसमें बीमा कवर दिया जाएगा फाइव लाख का। अगर किसी वेवियर को कोई प्रॉब्लम, कोई डेथ हो जाती है तो डेथ कवर के लिए फाइव लाख रुपया बीमा कवर है। ठीक है, अभी हमने सेवन ऑफ अगस्त को हैंडलूम डे मनाया था। ठीक है, तो इसी तरह ये वेवियर्स है जो बनाते हैं, इनकी हेल्प के लिए नेथन्ना बीमा स्कीम लॉन्च की गई है। और तेलंगाना की कैपिटल है Hyderabad. Which sport will not be in the 2022 BRICS game? BRICS game में कौन सी गेम नहीं है? तो चेस भी है, वुशु भी है, ब्रेक डांस भी है। वुशु है जो एक तरह का चाइना की गेम है, ठीक है, वुशु। ब्रेक डांस आपको मालूम है, चेस आपको मालूम है, ताइक्वांडो इसमें शामिल नहीं किया गया। ये जो ब्रिक्स गेम है ये ऑनलाइन होंगी ऑन फर्स्ट सितंबर से, ठीक है। और ब्रिक्स की फुल फॉर्म है Brazil, Russia, India, China and South Africa. तो ये मिलके 2022 गेम्स ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। Emma McKeon who won the most medal in Commonwealth Game 2022 belongs to which country? Emma McKeon ने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं, तो ये कौन सी कंट्री से रिलेटेड है? ये है ऑस्ट्रेलिया से। इन्होंने एक ब्रॉन्ज, एक सिल्वर और सिक्स गोल्ड मेडल जीते हैं। ये ट्वेंटी एट ईयर ओल्ड है और ये एक स्विमर है, ठीक है। Next question, who has resign as the chairman of Dabur? Dabur company को कौन नहीं जानता, ठीक है। डाबर के बहुत प्रोडक्ट हमारी मार्केट में चल रहे हैं। तो किन्होंने इसके चेयरमैन से रिज़ाइन कर दिया है? तो ये रिज़ाइन किया अमित बर्बन ने। अब इसके नए चेयरमैन बनेंगे मोहित बर्बन। ये 1884 में बनी थी ये कंपनी और इसका हेडक्वार्टर गाजियाबाद में है।
Next question, who has been recently confirmed with the France highest civilian award? France का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड किनको मिला है? ये मिला है शशि थरूर को। ये शशि थरूर को मिला, ये राइटिंग के लिए मिलता है, ठीक है, उनकी राइटिंग के लिए। फ्रांस में एमुनल मैक्रॉन की सरकार है, उन्होंने इन्हें कंग्रेचुलेशन दिया शशि थरूर को। तो इस तरह हमारे 13 August 2022 के current affairs कंप्लीट होते हैं। Thanks for watching and subscribe the channel and share with your friends and relatives.